हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के अपने यूट्यूब चैनल MRUDHAR CLASSES में। दोस्तों राजस्थान सब इंस्पेक्टर एसआई भर्ती के जो हिंदी का पेपर था उनकी आंसर की लेकर के आपके सामने उपस्थित हो गए। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अगला लेटेस्ट वीडियो आप तक मिल सकें। तो पहला प्रश्न दोस्तों आपका हिंदी का आया था, इनमें क्रिया से बनी भाववाचक संज्ञा कौन सी नहीं है वो बताना था। तो खटाई है जो कि भाववाचक संज्ञा नहीं थी। दूसरा प्रश्न है दोस्तों, गुणवाचक विशेषण से संबंधित वाक्य कौन सा है? तो इसमें आपका पहला है हमें कपटी व्यक्ति से दूर रहना सही है। अगला प्रश्न है, किस वाक्य में क्रिया सकर्मक रूप में प्रयुक्त हुई है? तो वो हुई है तीन नंबर में, वह पतंग उड़ा रहा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, किस विकल्प में सभी संज्ञा शब्द क्रिया शब्दों से निर्मित है? तो वो है भूल और हंसी, तो दो नंबर इसके राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, इनमें विशेषण से बनी भाववाचक संज्ञा कौन सी नहीं है वो बताना था, तो इसका राइट आंसर है ममता, तो तीन नंबर इसमें राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस वाक्य में संबंध सूचक अवयव का प्रयोग हुआ है? तो वह हुआ है दो नंबर में, अपराधी ने पुलिस के सामने झूठ बोला। अगला प्रश्न है, विस्मय बोधक शब्दों के संबंध में कौन सा कथन सही है वो बताना था, तो ये तीन नंबर सही है, ये प्राय वाक्य के प्रारंभ में आते हैं। अगला प्रश्न है, किस वाक्य में निपात का प्रयोग नहीं किया जाता? तो वह किया जाता है एक नंबर सही है, मुझे एक गिलास दूध सही है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस वाक्य में क्रिया आक्रामक रूप में प्रयुक्त हुई है वो बताना था, तो वह है दो नंबर, वह बिना बात ही हंस रही हैं। अगला प्रश्न दोस्तों था, क्रिया विशेषण रहित वाक्य हैं, तो वह चार नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, वह अपनी कक्षा का सबसे होशियार विद्यार्थी है। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में नदी का पर्यायवाची नहीं है वो बताना था, सरस्वती नहीं है, बाकी सभी नदी के पर्यायवाची शब्द हैं, तो इसका सरसी, इसका राइट आंसर होगा सरसी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित किस विकल्प में शब्द सभी शब्द पेड़ के पर्यायवाची, तो वो है तीन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा तेरह नंबर का विटम और ध्रुम। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस विकल्प में परस्पर पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो वो है कपोत और पिक, ये आपस में पर्यायवाची शब्द नहीं, तो इसका राइट आंसर चार हो जाएगा। अगला प्रश्न, किस वाक्य में निपात का प्रयोग हुआ है? तो वह किसमें हुआ है दोस्तों? चार नंबर, मुझे आने तो दो, इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर। अगला प्रश्न, किस विकल्प में सभी विशेषण शब्द संज्ञा शब्दों से रचित हैं? तो पीड़ित और दयनीय, इसका राइट आंसर एक नंबर के साथ में जाएगा।
अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में विलोम युग में कौन सा विलोम युक्त है? तो वो है तीन नंबर शुक्र और दुष्कर। अगला प्रश्न, किस विकल्प में समुच्चय भिन्नार्थक शब्दों का अर्थ भेद सही नहीं है? तो वो है दोस्तों दो नंबर में व्रत वंदत और समूह टंडल, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर। अगला प्रश्न है, किन समश्रुत शब्दों का अर्थ भेद सही नहीं है? तो एक नंबर हो जाएगा सीर सीर और वस्त्र दीर्घकाल। अगला प्रश्न दोस्तों, परिसिद्ध अपरिसिद्ध शब्दों का सही अर्थ है? तो इसका राइट आंसर दो नंबर के साथ में जाएगा आवरण और अनुभाग। अगला प्रश्न है, किस विकल्प के शब्द परस्पर विलोम शब्द नहीं है? तो वो है दोस्तों तीन नंबर सलाहनीय और प्रशंसनीय, ये आपस में विलोम शब्द नहीं है। किस विकल्प में विलोम शब्द युग्म नहीं है? तो इसका राइट आंसर बताना है दोस्तों, तो वो होगा एक नंबर संग्रह परिग्रह, इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या बाईस, ज्ञान प्राप्ति की इच्छा रखने वाले वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द है? तो वह होगा दोस्तों जिज्ञासु, एक नंबर के साथ में राइट आंसर होगा। कही हुई बात को फिर से कहना वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द है? तो वो होगा क्या दोस्तों, चार नंबर के साथ जाएगा पृष्ठवेक्षण, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से किस वाक्य में संप्रदान कारक के प्रसंग विभक्ति चिन्ह का प्रयोग हुआ है? तो वो हुआ राम के हित लक्ष्मण वन गए थे, तो दो नंबर इसका राइट आंसर होगा। जिसका आचरण अच्छा हो वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द क्या होगा? तो वो होगा दोस्तों सदाचारी, इसका राइट आंसर क्या होगा? सदाचारी, तीन नंबर के साथ में जाएगा। ऐसा रोग जो शून्य मात्र से फैलता है उसके लिए सार्थक शब्द क्या होगा? तो संक्रमण रोग होगा, इसका राइट आंसर दो नंबर। ये तो सभी का सही आंसर होना सही है। कोरोना वायरस है जो कि संक्रमण बीमारी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस विकल्प में कोई भी शब्द स्त्रीलिंग नहीं है वो बताना है। तो नींबू, दही और केला में नहीं, ये भी सभी का राइट आंसर होना चाहिए। कौन सा शब्द सदैव एक वचन में प्रयुक्त होता है? तो वो होगा आकाश, इसका राइट आंसर दो नंबर के साथ में। किस वाक्य में मध्यम पुरुष का प्रयोग नहीं हुआ? तो वह हुआ दोस्तों एक नंबर, हम आपके आपको भूल गए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। हिमालय से आने वाली नदियां निकलती है, इस वाक्य में किस कारक के प्रसंग का प्रयोग हुआ? तो एक नंबर होगा अपादान कारक। अगला प्रश्न, इनमें से किस विकल्प के सभी शब्द स्त्रीलिंग है? तो जमली, इमली, चांदी और लौकी, इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर के साथ में। अगला प्रश्न है दोस्तों, निश्चयार्थ वर्ती का प्रयोग किस वाक्यांश के लिए हुआ, किस वाक्य के लिए? तो ये चार नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, बच्चों ने पुस्तक पढ़ ली है।
आवर्ती मूलक पक्ष से संबंधित वाक्य है तो वह है दोस्तों क्या चार तीन नंबर, वह स्कूल जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों कर्तवासी से संबंधित वाक्य है तो वह है लड़का पढ़ रहा है, एक नंबर सही हो जाएगा। किस विकल्प में समुचित भिन्नार्थ शब्दों का अर्थ सम्मिलित नहीं है तो वो होगा चार नंबर जटर जरट ज्येष्ठ बड़ा और बूढ़ा, इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों किस विकल्प में समुचित भिन्नार्थ शब्दों के अर्थ सम्मिलित हैं तो इसका राइट आंसर एक में जाएगा सर्वथा सर्वदा, तो ये हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कौन सा कथन गलत है तो इसमें गलत कौन सा है तो वाक्य चार नंबर है, वाक्य में प्रयुक्त क्रिया को उद्देश्य और कर, कर्ता के विधेयक कहते हैं। किस विकल्प में सभी शब्द शुद्ध हैं तो वो हो गया चार नंबर तंदुरुस्त मद्देनजर और सारा का इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है किस वाक्य में भाववाची नहीं है तो वह हो जाएगा चार नंबर, वह प्रतिदिन स्कूल नहीं जाता। कौन सा कथन सही नहीं है तो इसमें एक नंबर हो जाएगा चालीस में कर्मवाच्य अकर्मक और सकर्मक दोनों क्रियाओं में होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा दंपति चार नंबर। इनमें विलोम शब्द युग्म नहीं है तो तीन नंबर हो जाएगा आर और परियार। इनमें विलोम शब्द युग्म नहीं है तो वो हो जाएगा वैतनिक और संवैतनिक एक नंबर। किस विकल्प में सभी शब्द अशुद्ध हैं तो वो हो जाएगा एक नंबर धातव्य और भवनिष्ठ। अगला प्रश्न है इसमें वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध नहीं है तो वो होगा दृष्टा तीन नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है दोस्तों मैंने लड़के को पुस्तक पढ़ाई, उक्त वाक्य में प्रयुक्त क्रिया का भेद है तो इसका राइट आंसर होगा द्विकर्मक। इनमें संयुक्त वाक्य कौन सा है तो दो नंबर हो गया, वह आगे बढ़ गया लेकिन परिवार पीछे रह गया। निम्नलिखित सरल साधारण वाक्य है तो इसमें तीन नंबर होगा, दिन का थका हुआ आदमी रात को खूब सोता है। संयुक्त वाक्य का उदाहरण है तो एक नंबर में आगे बढ़ गया और वह पीछे रह गया। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य है तो चार नंबर इसका राइट आंसर होगा साहित्यिक और समाज का घनिष्ठ संबंध। कौन सा वाक्य अशुद्ध है तो वह बुरे आदमी नहीं थे चार नंबर। व्याकरण की दृष्टि से कौन सा कथन सही नहीं है तो किसी भी वाक्य में कर्ता और कर्म का होना आवश्यक एक नंबर। व्याकरण की दृष्टि से गलत कथन है तो तीन नंबर सर्वनाम और क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहलाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कौन सा वाक्य शुद्ध नहीं है तो बेफालतू बात मत करो दो नंबर। निम्नलिखित में तो अशुद्ध वाक्य है तो एक नंबर हो जाएगा हमारे देश में अनेक रमणीक स्थल हैं। आदि आदि शब्द युग्म का सही अर्थ है तो चार नंबर होगा आरंभ और अभ्यस्त। किस विकल्प में शुद्ध वाक्य है तो वो होगा एक तीन नंबर अश्वमेध का घोड़ा पकड़ा गया।
कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो तीन नंबर होगा, मुझे शिक्षाप्रद कहानियों की पुस्तकें सही है। अगला है, माँ ने बच्चों को झगड़े को पड़ोसियों में सिर फूटा ने करवा दिया, तो इसका राइट आंसर तीन नंबर होगा, तिल का ताड़ बनाकर। अगला प्रश्न है, इसका राइट आंसर साठ नंबर का, कार्य प्रारंभ होते ही वेदन पढ़ना। गागर में सागर भरने का भावार्थ है बहुत कम शब्दों में महत्वपूर्ण बात बताना, तो एक नंबर हो जाएगा। और बासठ का होगा चार नंबर दोस्तों। अब मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा आपका, जल्दी जल्दी बताता हूँ। तिरसठ नंबर का राइट आंसर होगा चार, खोदा पहाड़ निकला सुइया, चार नंबर। चौसठवें प्रश्न का होगा कुसंग से बुरे का अधिक बुरा हो जाना, तीन नंबर। किस मुहावरे का भावार्थ सही नहीं है? तो दो नंबर इसका राइट है, गड़े पानी पड़ा यानी बहुत वर्षा होना। कमजोर द्वारा शक्ति प्रदर्शन करना, तो इसका छियासठ नंबर का आंसर है सीटी के पर निकलना, दो न, एक नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों सड़सठ नंबर का आत्मनिर्भर होना, इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर। अड़सठ नंबर प्रश्न का होगा चार नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा विधि सम्मत। अगला प्रश्न है, किस विकल्प में हिंदी पारिभाषिक शब्द सही प्रयोग है? तो इसका राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा महाधिवक्ता। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस विकल्प में लोकोक्ति का भावार्थ असंगत है? तो इसमें दो नंबर हो जाएगा शोर की दाढ़ी में अपराधी का निश्चय होना। इकहत्तर नंबर में अत्यंत क्रोध करना, इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर। बहत्तर नंबर में दृष्टिकोण, इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर। तिहत्तर नंबर में दोस्तों दो नंबर हो जाएगा प्राधिकार, इसका राइट आंसर। किस विकल्प में सुशांत पारिभाषिक शब्द नहीं है? तो इसमें दो नंबर हो जाएगा आयात निर्यात। किस विकल्प में गलत पारिभाषिक शब्द है? तो चार नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रशिक्षण। अगला प्रश्न है दोस्तों छिहत्तर नंबर में दो नंबर रही है सकल दुर्व्यवहार। और सतहत्तर नंबर के लिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर। अठहत्तर नंबर में तीन नंबर दोस्तों फलस्वरूप इसका राइट आंसर। किस शब्द का संधि विच्छेद नहीं है? तो चार नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा अधिप्रांत। सिक्स नंबर प्रश्न का दो नंबर राइट होगा दोस्तों रविंद्र। इनमें से कौन सी संधि संधि गलत है? तो दोस्तों इसका तीन नंबर राइट होगा इक्यासी का सद सदमार्ग। निम्नलिखित में किस संधि सही संधि है वो बताना है, तो इसका राइट आंसर होगा शिशुर्त एक नंबर। इक्यासीवीं नंबर प्रश्न का राइट आंसर दो होगा तदुपरांत।
तिरासी और चौरासी का दोस्तों तुलसीकृत इसका राइट आंसर होगा तीन नंबर। पिचासीवें प्रश्न का राइट आंसर होगा परम पिता, यानी इसका राइट आंसर दो। अगले प्रश्न का दोस्तों आसान, इसका राइट आंसर दो हो जाएगा। इसका राइट आंसर एक हो जाएगा दोस्तों दो नंबर आलंकारिक, इसका राइट आंसर सत्यासीवें प्रश्न का। द्वंद्व समास का उदाहरण दोस्तों चार नंबर शीतोष्ण। किस विकल्प में कर्मधारय समास नहीं है तो इसका राइट आंसर होगा आप बीती। अगला प्रश्न है किस प्रत्यय में ल प्रत्यय नहीं है तो इसका राइट आंसर होगा अतल। किस शब्द में गार प्रत्यय का प्रयोग हुआ तो स्नानागार इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में तत्सम शब्द तो एक नंबर होगा द्वार। किस विकल्प में सभी शब्द तत्सम है तो दंड, सिर और शाक इसका राइट आंसर होगा तीन नंबर। इसमें दोस्तों हो जाएगा बेलनदार चार नंबर। पंचानवे प्रश्न में राइट आंसर है दोस्तों रागीन। अगला प्रश्न दोस्तों निम्नलिखित में देशज शब्द है तो इसमें राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा टोटका देशज शब्द है। अगला प्रश्न दोस्तों संतानवे, इसमें राइट आंसर तीन नंबर हो जाएगा वह सदैव सच बोलता है। अगला प्रश्न दोस्तों इसमें अकेला और सास इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस विकल्प के सभी शब्द तद्भव है तो इसमें राइट आंसर होगा सकड़ा, काजल, खेत। किस विकल्प में तत्सम और तद्भव दोनों प्रकार के शब्द समाहित हैं तो इसका राइट आंसर दो हो जाएगा आक और काक आम, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसी के साथ में एसआई की आंसर की यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक दीजिए इजाज़त, नमस्कार।